हेलो दोस्तों, be wise and wealthy channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं पाँच ऐसे स्टॉक दोस्तों जिनमें अगर आप डिसिप्लिन्ड मैनर में SIP करते हैं और रेगुलरली SIP करते हैं, लंबे समय तक निवेश करते हैं दोस्तों, तो डेफिनेटली ये जो stocks हैं दोस्तों आपको यहाँ पर Multibagger रिटर्न्स दे सकते हैं। और ये पाँचों की पाँचों कंपनी दोस्तों SIP करने लायक है, मतलब कि जो ट्रैक रिकॉर्ड है इनका दोस्तों बहुत ही लाजवाब है और अपने क्षेत्र के दोस्तों ये लीडर कंपनीज हैं। और यहाँ पर अगर बात करें तो इनका मार्केट कैप दोस्तों ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, तो मतलब आप कह सकते हैं कि यहाँ पर एक ऑलरेडी स्टेबल वेल एस्टेब्लिश्ड ये कंपनीज हैं। तो आज के वीडियो में दोस्तों पूरी जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ इन पाँचों कंपनीज के बारे में, जहाँ पर आप आंख बंद करके पैसा लगा सकते हैं। तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा, आपके लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं इन पाँचों कंपनीज के बारे में यहाँ पर लाया हूँ, तो स्किप करे बिना देखिएगा दोस्तों, ताकि आपको यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन मिल पाए और यहाँ पर आप डिसिप्लिन मैनर में निवेश कर पाएँ। तो वीडियो अच्छा लगे दोस्तों प्लीज़ एक लाइक करके एनकरेज ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए पहली कंपनी कौन सी है चलिए देखते हैं। तो पहली कंपनी है दोस्तों one and only Avenue Supermarts यानी कि डी मार्ट। तो जी हाँ दोस्तों, डी मार्ट देखिए बहुत ही शानदार कंपनी है और जो इसका दोस्तों मोटिव है, एजेंडा है, वो है दोस्तों you know to provide best daily consumer product at the lowest cost. जी हाँ दोस्तों, ये EDLP और EDLC मेथड पे काम करती है, यानी कि every day low prices, every day low cost. तो यहाँ पर दोस्तों ये मेथड पे जो बाहर के वॉलमार्ट्स हैं, कॉस्टको हैं, या फिर आप एक और कोई और जो रिटेल, जो बड़े रिटेल चेन्स हैं, वो दोस्तों इसी मेथड पे काम करती है और उसी मेथड पे यहाँ पर डी मार्ट काम करता है। और यहाँ पर दोस्तों रिटेल जो इंडस्ट्री है दोस्तों काफ़ी ज़्यादा ग्रोइंग है। आपको पता है दोस्तों यहाँ पर रिलायंस ने भी दोस्तों यहाँ पर अग्रेसिव टारगेट्स दिए हैं अपने रिटेल बिजनेस के लिए। तो एवेन्यू सुपरमार्ट दोस्तों यहाँ पर ऑलरेडी एक वेल एस्टेब्लिश्ड प्लेयर है, बहुत ही शानदार कंपनी है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए डी मार्ट यहाँ पर अदर जो रिटेल चेन्स हैं, जो कंपनीज हैं, उनसे डिफरेंट क्यों हैं, ये समझने की ज़रूरत है, तभी दोस्तों यहाँ पर इस कंपनी पे कन्विक्शन आता है। देखिए डी मार्ट दोस्तों सबसे पहला जो पॉइंट है, डी मार्ट की खुद की प्रॉपर्टीज़ हैं। यहाँ पर दोस्तों उन्होंने कुछ भी लीज पे नहीं लिया है, कुछ भी दोस्तों यहाँ पर रेंटेड नहीं है। तो सबसे बड़ा दोस्तों एडवांटेज इनके पास ये है, इनकी सारी एक्सपेंस दोस्तों यहाँ से सेव होती है। तो ये एक मेजर पॉइंट है जो अलग बनाती है दोस्तों डी मार्ट को अलग रिटेल चेन, दूसरे रिटेल चेन से अलग बनाती है। दूसरा है दोस्तों यहाँ पर ये जो इनके जितने भी सप्लायर्स हैं दोस्तों यहाँ पर उनको अर्ली पेमेंट करती है, जिसकी वजह से इनको कैश डिस्काउंट मिलता है और एक ट्रेड डिस्काउंट भी मिलता है, क्योंकि काफ़ी हाई वॉल्यूम्स में दोस्तों ये परचेज करते हैं जितने भी बड़े सप्लायर्स हैं, जैसे कि आप कह सकते हैं कि एच हो गया, you know I T C हो गया, इमामी हो गया, डाबर हो गया, तो इनसे बड़े वॉल्यूम्स में यहाँ पर ये बाइंग करते हैं। और दोस्तों इन वॉल्यूम्स में अगर बाय करते हैं तो इनको डेफिनेटली जो है ट्रेडिंग डिस्काउंट भी मिलता है because of heavy volume buying. तो ये दोस्तों ये जो डिस्काउंट है इनको कंज्यूमर्स में दोस्तों स्प्रेड करते हैं, जिसकी वजह से डेफिनेटली इनको यहाँ पर डेली लो प्राइसेस रखने में मदद मिलती है। इसकी वजह से दोस्तों यहाँ पर इनको काफ़ी फायदा होता है, इनके मार्जिन में कोई भी इंपैक्ट नहीं पड़ता है। सारा का सारा दोस्तों ये जो डिस्काउंट इनको ट्रेड डिस्काउंट जो कैश डिस्काउंट मिलता है सप्लायर से यहाँ पर, तो वो डेफिनेटली यहाँ पर दोस्तों सेग्रीगेट हो जाता है। तो ये दूसरा पॉइंट है जो इसको अलग बनाता है। तीसरा दोस्तों यहाँ पर इस, इनकी, इनकी चेन दोस्तों इतनी बड़ी हो चुकी है अब कि डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर इनके पास एडवांटेज है। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, देखिए cluster bed based expansion strategy ये फॉलो करते हैं, जहाँ पर देखिए 2002 2003 में पहला स्टोर इन्होंने ओपन किया था महाराष्ट्र में। फिर 2014-15 में आप देखें 10 साल बाद तो इनके 89 स्टोर्स हो गए। जी हाँ दोस्तों, मतलब अक्रॉस दी कंट्री आप देखें चाहे एमपी, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, सब जगह इनके स्टोर्स हैं। फिर देखिए 2019-20 में 214 स्टोर्स हुए, फिर 2020-21 में 234 स्टोर हो गए। जी हाँ दोस्तों, और F I twenty twenty one में इन्होंने 22 नए स्टोर और और ओपन किए एंड दो स्टोर्स को इन्होंने कन्वर्ट किया फुलफिलमेंट सेंटर्स में for Avenue e commerce limited. तो आप देख सकते हैं दोस्तों पूरे देश में अब इनकी जो है यहाँ पर प्रॉपर्टी है। और हाल ही में दोस्तों यहाँ पर एक अपडेट न्यूज़ भी आ रही है कि इन्होंने यहाँ पर महाराष्ट्र में दोस्तों एक और यहाँ पर कमर्शियल बिल्डिंग इन्होंने आई थिंक 70 या 75 करोड़ के आसपास यहाँ पर दोस्तों खरीदी है। तो आप ये दोस्तों ये चीज़ जो है इसकी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर एक पॉजिटिव है डी मार्ट। इसीलिए दोस्तों यहाँ पर जो है डी मार्ट इतना सक्सेसफुल है। यहाँ पर जो कंज्यूमर्स हैं बार बार आते हैं क्योंकि यहाँ पर डेली उनको लो प्राइसेस मिलते हैं, लो कॉस्ट चीज़ें मिलती है और जो एम आर पी होते हैं दोस्तों उनसे भी नीचे सामान यहाँ पर मिलता है। तो ये है दोस्तों इसका एक आप कह सकते हैं कि मोट कॉम्पिटिटिव एडवांटेज इस, इस कंपनी के पास रिटेल बिजनेस। और डेफिनेटली अगर आप कभी दोस्तों डी मार्ट गए हो, आपने देखा होगा कि डी मार्ट में कितनी भीड़ रहती है दोस्तों, और लोग यहाँ पर डेली आते हैं और यहाँ पर बल्क जो है बाइंग करके जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा यहाँ पर दोस्तों वॉल्यूम्स में डी मार्ट यहाँ पर you know play out करता है। और डेफिनेटली जो उनका इन्वेंट्री टर्नआउट टाइम है अपने पीयर्स के मुकाबले दोस्तों बहुत ही कम है। इनका इन्वेंट्री टर्नआउट जो टर्नओवर टाइम है दोस्तों आई थिंक 35-30 के आसपास है। वहीं अगर इनके पीयर्स की बात करें तो वो 70-80 के ऊपर जाता है। तो मतलब जहाँ पर इनके पीयर्स you know एक सामान दो सामान एक दिन में बेचते हैं मतलब प्रोडक्ट, तो ये एक ही दिन में दोस्तों यहाँ पर दो प्रोडक्ट बेच देते हैं। तो ये इनकी पावर है, ये कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है। और डेली डिस्काउंट तो यहाँ पर होता ही है दोस्तों, डेफिनेटली वॉल्यूम्स काफ़ी अच्छे हैं। और अगर मैं देखिए स्टोर वाइज एडिशन की बात करूँ तो एफ आई सिक्सटीन में 110 थे, फिर उन्होंने 21 और एडिशन किए एफ आई सेवनटीन में, एटीन में 24 और ऐड किए, एफ आई नाइनटीन में ट्वेंटी वन ऐड किए, ट्वेंटी में थर्टी एट ऐड किए, एफ आई ट्वेंटी वन में ट्वेंटी टू ऐड किए। तो साल दर साल दोस्तों अपने देख सकते हैं आप स्टोर ये बढ़ाते जा रहे हैं, जो कि बहुत ही पॉजिटिव है। और अब जाके इनका आंकड़ा दोस्तों 34 का हो चुका है। तो सबसे पॉजिटिव दोस्तों यहाँ पर डी मार्ट, इसीलिए दोस्तों मैं यहाँ पर इस बिजनेस पे इतना मेरा पर्सनली कन्विक्शन है और आपका भी दोस्तों होना चाहिए, क्योंकि रिटेल सेक्टर पूरा यहाँ से डेफिनेटली ग्रोइंग है, क्योंकि इमर्जिंग नेशन है। यहाँ पर हमारी जो जीडीपी है पर कैपिटा कंजप्शन दोस्तों बढ़ती जा रही है। तो यहाँ पर रिटेल स्टोर्स पे आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा भीड़ उमड़ती हुई नज़र आती है। अगर बात करें दोस्तों डीमार्ट की, देखिए फंडामेंटल्स की बात करें तो फंडामेंटल्स भी बहुत ही मजबूत है कंपनी के। दो लाख ढाई लाख करोड़ का मार्केट कैप है, हाई पीई है दोस्तों यहाँ पर डेफिनेटली, क्योंकि ये सस्ते मिलने वाला है नहीं। तो यहाँ पर डेफिनेटली अगर आप SIP करना इसमें चालू करते हैं long term के लिए दोस्तों, मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये एक ज़बरदस्त बिजनेस है। और आईडीबीआई कैपिटल की रिपोर्ट आई थी दोस्तों आई थिंक थोड़े कुछ एक दो क्वार्टर पहले, उन्होंने इसको वॉलमार्ट से कंपेयर किया और उसको दोस्तों हंड्रेड एक्स यहाँ पर इसका इस इस डीमार्ट के बिजनेस को ग्रो होता हुआ बताया है। मतलब हंड्रेड एक्स ग्रो होने का पोटेंशियल है डीमार्ट में, ऐसा आईडीबीआई कैपिटल ने यहाँ पर बताया है। और फंडामेंटल दोस्तों आपको पता ही है, ईयर ऑन ईयर यहाँ पर कंपनी डबल डिजिट ग्रोथ में यहाँ पर डबल डिजिट में ग्रो हो रही है, चाहे सेल्स की बात करें तो डेफिनेटली प्रॉफिट की बात करें तो शानदार यहाँ पर प्रॉफिटेबल कंपनी है। और शेयर होल्डिंग पैटर्न आप देखेंगे तो एफआईएस की होल्डिंग काफ़ी अच्छी खासी है एंड प्रमोटर्स ने दोस्तों यहाँ पर मजबूत स्टेक रखे हुए 75% के, तो ये एक बहुत ही प्रॉमिसिंग चीज़ है। तो ये है दोस्तों पहली कंपनी जिसमें आप डिसिप्लिन मैनर में SIP कर सकते हैं long term के लिए, काफ़ी ज़बरदस्त बिजनेस मॉडल है। नेक्स्ट है दोस्तों H D F C life insurance. जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बेहतरीन ये एक बिजनेस है, कंपनी है। अगर बात करें H D F C life की तो दोस्तों मार्केट लीडर है यहाँ पर ये लाइफ इंश्योरेंस इंडस्ट्री की बात करें तो, और प्राइवेट सेक्टर में बात करें तो 22%, 23% के आसपास इसका मार्केट शेयर है दोस्तों यहाँ पर। और इनके अगर रिजल्ट की बात करें, हाल ही में इनके प्रॉफिट अच्छे नहीं रहे थे, लेकिन दोस्तों यहाँ पर रिजल्ट अगर देखें इंश्योरेंस बिजनेस के पर्सपेक्टिव में बताऊँ तो दोस्तों यहाँ पर डेफिनेटली इनके जो, जो रिन्यूएबल प्रीमियम्स है दोस्तों यहाँ पर हमको हेल्दी ग्रोथ देखने को मिली, अराउंड 20% से ज़्यादा ही यहाँ पर ग्रोथ देखने को मिली। और जो न्यू बिजनेस प्रीमियम थे वहाँ पर भी 40% की ईयर ऑन ईयर ग्रोथ देखने को मिली। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों यहाँ पर डेफिनेटली प्रॉफिट इसलिए कम हुए क्योंकि यहाँ पर आई थिंक यहाँ पर कुछ इन्होंने प्रोविजंस किए थे बेसिकली यहाँ पर जो कोविड की वजह से यहाँ पर इनके, जो है इनको यहाँ पर कुछ सेटलमेंट करने पड़े थे, इसकी वजह से डेफिनेटली यहाँ पर थोड़ा सा प्रेशर देखने को मिला था। लेकिन बिजनेस दोस्तों काफ़ी ग्रोइंग है यहाँ पर, जो इनके एन पी एज हैं डेफिनेटली बिल्कुल शून्य हैं, क्योंकि दोस्तों लाइफ इंश्योरेंस और ये ए एम सी के बिजनेस काफ़ी ज़्यादा दोस्तों you know एक प्रॉफिटेबल बिजनेस होते हैं, ये आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर कुछ नहीं दोस्तों, यहाँ पर कुछ ऐसा एक्सपेंसेस हमको देखने को नहीं मिलते। और इस्टेब्लिश्ड मार्केट पोजीशन है। बात करें दोस्तों लाइफ इंडस्ट लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर की, काफ़ी ग्रोइंग सेक्टर है, अंडर पेनिट्रेटेड ये सेक्टर है, मार्केट शेयर ये लगातार अपना बढ़ा जा रहे हैं। चाहे न्यू बिजनेस प्रीमियम की मैं बात करूं तो यहाँ पर आई थिंक इनका एट टू टेन परसेंट का दोस्तों यहाँ पर एफ आई ट्वेंटी टू में, एफ आई ट्वेंटी वन में इनका जो है मार्केट शेयर है। और मतलब एक्सटेंसिव इंडस्ट्री एक्सपर्टीज है दोस्तों इनके पास लाइफ इंश्योरेंस बिजनेस में, और स्ट्रॉन्ग ग्रुप है, जैसे कि पता है H D F C group को बिलोंग करती है। प्रेजेंस की बात करें तो across all states and union union territories में दोस्तों इनकी प्रेजेंस है, स्ट्रॉन्ग ब्रांड इमेज है, ठीक है, डायरेक्ट एक्सेस है दोस्तों large customers large customer base यहाँ पर जो है H D F C group का, उसको उ-, उसके थ्रू यहाँ पर दोस्तों क्रॉस सेलिंग अपॉर्चुनिटीज इनको मिलती है, डायरेक्ट एक्सेस है to the large customer base of H D F C group, ठीक है। और लो, लो इंश्योरेंस पेनिट्रेशन सेक्टर, ये सबसे बड़ा दोस्तों एक फैक्टर है जो आपको मैं बताना चाहूँगा। इंश्योरेंस दोस्तों जो स्पेस है, जो इंडस्ट्री है, जो सेक्टर है, काफ़ी अंडर पेनिट्रेटेड है, अंडर सर्व्ड है। आप देखें इंडिया की अगर 2019 की बात करें तो यहाँ पर पेनिट्रेशन ओनली 2.8% है। वही अगर ताइवान की बात करें, हांगकांग की बात करें, सिंगापुर या फिर जापान या फिर थाईलैंड, आप देख सकते हो दोस्तों कितना ज़्यादा यहाँ पर पेनिट्रेशन है। तो इंडिया अभी भी दोस्तों यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा स्कोप है लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर का यहाँ से ग्रो होने के लिए। और अगर डेंसिटी की बात करें तो आप देखिए डेंसिटी भी बात करते हैं, बात करें तो काफ़ी कम है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी लगातार बढ़ती जा रही है, तो यहाँ पर दोस्तों जो हमारी पॉपुलेशन है अब देखिए धीरे धीरे अवेयर हो रही है। कोविड के बाद डेफिनेटली यहाँ पर अवेयरनेस बढ़ी है और आप देखेंगे दोस्तों धीरे धीरे यहाँ पर टर्म इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस का यहाँ पर पेनिट्रेशन आपको बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। और यहाँ से दोस्तों एक्सपेक्टेड है, कई जो विद्वान हैं, जो कई एनालिस्ट हैं दोस्तों, उन्होंने बताया है कि अगले आने वाले 10 साल में जो लाइफ इंश्योरेंस सेक्टर है वो यहाँ से दोस्तों आपको टेन एक्स भी होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये है सेकंड स्टॉक। अगर फंडामेंटल्स की बात करें तो देखिए 1.5 लाख करोड़ का मार्केट कैप है, बिल्कुल डेट फ्री कंपनी है, शानदार प्रमोटर होल्डिंग है, फ्री कैश फ्लोज आप देखिए बहुत ही शानदार हैं। एंड दोस्तों कंपनी ओवरऑल अगर बात करें तो बहुत ही लाजवाब है। एफ I S की होल्डिंग देखिए 2018 में 8% थी, आप देखिए हाईएस्ट है जून 2021 में 26% की। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों कितना ज़्यादा यहाँ पर, अ, जो है एफ I S और डी I S और प्रमोटर्स को भरोसा है अपने बिजनेस पे। तो ये है दोस्तों दूसरा स्टॉक। तीसरा स्टॉक है दोस्तों one and only Bajaj finance. तो जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में इंट्रोडक्शन की कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है भैया, लार्जेस्ट एनबीएफसी है इंडिया की और मतलब स्ट्रॉन्ग मार्केट प्रेजेंस है दोस्तों इन इंडिया। अगर हम बात करें in non bank retail financing sector की, और जिस प्रकार से दोस्तों ये हमारी इमर्जिंग नेशन है, यहाँ पर डेफिनेटली फाइनेंस की नीड काफ़ी ज़्यादा है। अगर आप देखें बजाज फाइनेंस के कितने सारे कार्ड्स हमने भी दोस्तों यूज़ किए हैं, आपने भी किए होंगे, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर मतलब एक रीजनेबल प्रेजेंस है अक्रॉस डिफरेंट एसेट क्लास। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ डिफरेंट एसेट, एसेट क्लास की, तो यहाँ पर एक ज़बरदस्त कंपनी है। और इनकी अगर लॉन्ग टर्म गाइडेंस देखें तो देखिए ए यू एम ग्रोथ यहाँ से हमको करीब 25 से 27% की यहाँ पर मैनेजमेंट ने जो है ग्रोथ गाइडेंस दी है। प्रॉफिट ग्रोथ देखिए 23 टू 24% यहाँ पर जो है गाइडेंस दी गई है। ग्रॉस नेट एनपीएस की बात, ग्रॉस जो एनपीएस की बात करें तो 1.4 टू 1.7% यहाँ पर रह सकते हैं। नेट एनपीएस की देखिए बहुत ही कम, मतलब ये दोस्तों जो बैंक है उसको टक्कर देता है ये, जो ट्रेडिशनल बैंक्स है दोस्तों उनको यहाँ, ये वैसे एक नाम का ही बैंक नहीं है, लेकिन दोस्तों जो बैंक्स हैं उनसे भी बड़ा यहाँ पर जो है एक ही फाइनेंसिंग आप कह सकते हैं कि, अ, अ, जो फाइनेंसिंग सेक्टर का प्लेयर है नॉन, नॉन बैंक रिटेल में, ठीक है। रिटर्न ऑन एसेट्स की बात करें देखिए यहाँ पर कॉरिडोर रखा गया है 3.3% से 3.5%, जो कि बहुत ही शानदार है अगर एनबीएफसी के टर्म्स में हम बात करें। रिटर्न इक्विटी आप देखिए दोस्तों 21%, तो यहाँ पर गाइडेंस बहुत ही ज़बरदस्त दी गई है। अगर हम बात करें यहाँ पर कुछ दूसरे चीज़ों की जो इन्होंने हाल ही में दोस्तों यहाँ पर लॉन्च की है, वो है दोस्तों इनका वॉलेट बिजनेस, जहाँ पर देखिए करीब इन्होंने, अ, थ्री ट्वेंटी के कस्टमर्स ऑलरेडी दोस्तों ऑन बोर्ड कर लिए हैं। जो मैनेजमेंट का गाइडेंस है F I twenty two and होने तक वो है दोस्तों 5 मिलियन कस्टमर्स। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर 5 मिलियन कस्टमर यानी कि, अ, जो है 5 लाख कस्टमर्स यहाँ पर हमको ऑनबोर्ड होते हुए देखने को मिल सकते हैं इनके वॉलेट बिजनेस में। तो यहाँ पर ये भी डेफिनेटली दोस्तों डिजिटली ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं अपने आप को, तो ये बहुत ही प्रॉमिसिंग चीज़ है। और जिस प्रकार से दोस्तों 2008, 2015, 18 को यहाँ पर टैकल किया है इनकी मैनेजमेंट ने, तो इस बिजनेस में दोस्तों हमको कोई शक नहीं होना चाहिए। अगर इसके प्रोडक्ट सूट की हम बात करें तो देखिए मैं आपको बता दूँ, प्रोडक्ट रेंज देखिए इनकी, कंज्यूमर देखिए, कंज्यूमर, अ, अ, जो है सेगमेंट में, एसएमई सेगमेंट में, commercial, rural, deposits, partnership and services, तो यहाँ पर तमाम दोस्तों एसेट क्लास में इनकी जो है प्रेजेंस है और तमाम तरह के प्रोडक्ट्स जो है इनके सेगमेंट्स हैं, डिफरेंट कैटेगरीज में ये इनका जो है प्रोडक्ट दोस्तों यहाँ पर ये केटर करते हैं डिफरेंट एसेट क्लास को। तो इस कंपनी के बारे में दोस्तों इंट्रोडक्शन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इसमें आप आंख बंद करके पैसा लगा सकते हैं। मार्केट कैप आप देखिए four lakh twenty thousand crore का मार्केट कैप है, बहुत ही ज़बरदस्त कंपनी है दोस्तों। तो ये है तीसरी कंपनी।
नेक्स्ट है दोस्तों one and only Hindustan Unilever. जी हाँ दोस्तों, एक और SIP कंपनी, मतलब आँख बंद करके आप इसमें पैसा लगा सकते हैं, बिल्कुल सोचने की जरूरत ही नहीं है। साढ़े छः लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है, return on capital employed, return on equity अभी मार्च 21 में दोस्तों यहाँ पर जो कोविड आया था मार्च 20 में, उसकी वजह से यहाँ पर R O C R O E कम होते हुए देखने को मिले हैं। लेकिन इनका जो अगर एवरेज हम बात करें दोस्तों यहाँ पर 70 के आसपास जो है 80%, 60% के आसपास इनका जो है return on capital employed, return, return on equity चलता है। फ्री कैश फ्लोज आप देखिए बहुत ही शानदार हैं। और मतलब कि अगर प्रोडक्ट portfolio की बात करें दोस्तों तो देखिए health, hygiene and nutrition portfolio ज़बरदस्त तरीके से इनका ग्रोथ होता हुआ हमको देखने को मिला है। और लगातार यहाँ पर दोस्तों इन्होंने मार्केट शेयर गेन किया है। जी हाँ दोस्तों, अगर डिफरेंट, you know segments में हम बात करें तो ऑल थ्री सेगमेंट जो कि है हेल्थ, हाइजीन और न्यूट्रिशन, तीनों में इन्होंने अपना मार्केट शेयर लगातार गेन किया है। और जीएसके का जो इन्होंने एक्विजिशन किया है दोस्तों वो आपको पता ही है काफ़ी ज़्यादा इनके लिए फ्रूटफुल साबित हो रहा है, जहाँ पर हॉर्लिक्स जैसा इनके पास ब्रांड आ चुका है। अगर प्रोडक्ट्स की बात करें तो दोस्तों देखिए, चाहे होम केयर की बात करें, मतलब 90% of its of their business they are the market leaders. जी हाँ दोस्तों, चाहे सोप की बात करें तो देखिए लाइफ बॉय इनके पास है, डव इनके पास है, लक्स, लिरिल, हमाम, पेयर्स, ठीक है। ओरल केयर की बात करें तो पेप्सोडेंट एंड क्लोजअप जैसे ब्रांड्स हैं इनके पास, ठीक है। अगर स्किन केयर की बात करें, ठीक है, स्किन केयर की बात करें तो देखिए ग्लो एंड लवली जैसा इनका पास ब्रांड है, और आई थिंक पॉन्ड्स भी इनका है, वैसलीन भी इनका है, ठीक है। ये सारे प्रोडक्ट्स दोस्तों इनके हैं जिन जो आपके घर में आपको देखने को मिलेंगे। हेयर केयर में देखिए ट्रेस में है, फैब्रिक वॉश में बात करें तो व्हील, रिन और सर्फ एक्सेल तीनों इसी के प्रोडक्ट हैं दोस्तों, ठीक है। अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ, देखिए ये देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं विम भी इन्हीं का है, सर्फ एक्सेल भी इन्हीं का है, ठीक है। और जो डोमेक्स है दोस्तों वो भी इन्हीं का प्रोडक्ट है। हाउस होल्ड में विम बार इनका है जिससे हम बर्तन धोते हैं, हर किसी के घर में होता है। हॉर्लिक्स इनका है, बूस्ट इनका है, नॉर किसान। तो अब तो तमाम दोस्तों प्रोडक्ट आपके घर में देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर इन प्रोडक्ट्स की दोस्तों डिमांड कभी कम नहीं होने वाली। थोड़ा सा रॉ मटेरियल फ्लक्चुएशन होता है तो डेफिनेटली वॉल्यूम्स कम होते हैं, वॉल्यूम्स जो है कोविड की वजह से भी कम हुए, फ्लक्चुएशंस हुए, थोड़े से मार्जिन इसके कम होते हुए देखने को मिले बिकॉज ऑफ रॉ मटेरियल। तो ये फ्लक्चुएशन तो चलते रहेंगे, लेकिन long term अगर ग्रोथ देखी बात करें तो यहाँ पर दोस्तों मुझे लगता है कि ये कंपनी आपको आगे आने वाले 50 सालों में भी यहाँ पर टिकती हुई नजर आएगी। और SIP उन्हीं कंपनियों में की जाती है जहाँ पर आपका नजरिया 10 साल, 15 साल, 20 साल का हो। तो ये जो कंपनी मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ यहाँ से दोस्तों ये पोटेंशियल रखती है आगे लंबे समय तक टिकने की, क्योंकि इनके जो प्रोडक्ट्स हैं दोस्तों हर घर की पहचान है, इसलिए आपको यहाँ पर डेफिनेटली इन्वेस्ट करके चलना चाहिए। अगर हिंदुस्तान यूनिलीवर की बात करें तो आपको पता ही है, प्रॉफिट चाहे बात करें, चाहे रेवेन्यू की बात करें, चाहे सेल्स ग्रोथ या फिर मार्जिन की बात करें तो ज़बरदस्त कंपनी ये यहाँ पर आती है। और लास्ट कंपनी है दोस्तों but not the least, Infosys. जी हाँ दोस्तों, आईटी सेक्टर की कंपनी और पांचों अलग-अलग सेक्टर की मैंने बात करी है। यहाँ पर देखिए डीमार्ट की बात करें तो रिटेल की, रिटेल सेक्टर है, एचडीएफसी लाइफ की बात करें तो इंश्योरेंस सेक्टर है, बजाज फाइनेंस की बात करें तो फाइनेंस सेक्टर है, अगर एच की बात करें तो एफएमसीजी सेक्टर है, अगर इन्फोसिस की बात करें तो आईटी सेक्टर है। तो पाँचों अलग सेक्टर है और पाँचों ग्रोइंग सेक्टर हैं। तो अब बचता है दोस्तों इन्फोसिस, और इन्फोसिस के बारे में देखिए बात करना यहाँ पर सही नहीं होगा क्योंकि ये तो वही बात हो गई भैया आप सूरज को आईना दिखा रहे हो। तो इन्फोसिस दोस्तों बहुत ही शानदार कंपनी है, ट्रैक रिकॉर्ड की बात करें तो ज़बरदस्त ट्रैक रिकॉर्ड है, मैनेजमेंट बहुत ही ज़्यादा क्लास क्लास है यहाँ पर। इंटेग्रिटी की बात करें चाहे क्रेडिबिलिटी क्रेडिबिलिटी की बात करें तो इन्फोसिस दोस्तों यहाँ पर मतलब टॉप यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जो है टीयर में आता है। और लीडिंग प्लेयर है दोस्तों इंडियन आईटी स्पेस में, ये आपको पता ही है। मार्केट कैप आप देख सकते हैं सात लाख साढ़े सवा सात लाख करोड़ के आसपास है फ्री कैश फ्लोज। तो आईटी कंपनीज तो दोस्तों यहाँ पर कैश जनरेटिंग मशीन्स तो होती हैं, ये तो आपको पता ही है। R O C R O E देखिए बहुत ही शानदार है। अगर कंपनी की बात करें तो देखिए स्ट्रॉन्ग रेवेन्यू ग्रोथ रही है दोस्तों इनकी, ईयर ऑन ईयर देख लें आप इस कंपनी के बारे में तो डबल डिजिट यहाँ पर ग्रोथ रही है इस कंपनी की आईटी सेक्टर की पर्टिकुलरली हम बात करूँ तो टीसीएस भी दोस्तों आप कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन पर्टिकुलरली इन्फोसिस मुझे थोड़ी बेटर यहाँ पर लगती है बिकॉज ऑफ मार्केट कैप इसका अभी कम है, तो थोड़ा सा पोटेंशियल इसका ग्रो होने का ज़्यादा मुझे लगता है। अगर बात करें देखिए दोस्तों कंपनी के डिजिटल रेवेन्यू की, तो लगातार आप देखें दोस्तों इनका डिजिटल रेवेन्यू 50% तक जा पहुंचा है, मतलब कि टोटल रेवेन्यू का पचास पचास परसेंट से ज़्यादा अभी डिजिटल रेवेन्यू जो है इनका अर्न कर रहे हैं, जहाँ पर डिफरेंट क्लाउड बिजनेस होते हैं, डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की बात करें, डिजिटल एनालिटिक्स की बात करें या फिर ब्लॉकचेन की बात करें, तो जितने भी डिजिटल स्पेस में जितने भी बिजनेस हैं उनसे दोस्तों ये पचास परसेंट से ज़्यादा जो है ग्रो यहाँ पर रेवेन्यू अर्न कर रहे हैं, जो करीब तीस परसेंट का हुआ करता था आज से थोड़े टाइम पहले, फिर थर्टी फाइव हुआ, फिर फोर्टी फाइव हुआ, अब देखिए फिफ्टी वन परसेंट के आसपास आ चुका है। तो लगातार अपने डिजिटल रेवेन्यू को बढ़ाए जा रहे हैं, जो कि प्रॉमिसिंग है, क्योंकि फ्यूचर दोस्तों यहाँ पर डिजिटल होने वाला है। स्ट्रॉन्ग ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ग्लोबल कंपनी है, पचास से ज़्यादा देशों में इनकी प्रेजेंस है। नॉर्थ अमेरिका से देखिए सिक्सटी वन परसेंट रेवेन्यू आता है, यूरोप से twenty four point two, rest of the world से इलेवन पॉइंट टू, इंडिया से टू पॉइंट नाइन। डीपली इंटीग्रेटेड है। फाइनेंशियल सेक्टर से रेवेन्यू अर्न की बात करें तो 33% इनका इंश्योरेंस एंड बैंकिंग सेक्टर से रेवेन्यू आता है, 2.9 अदर्स है, 6.8 लाइफ साइंसेज से आता है, और देखिए 8.3 हाईटेक से आता है, 9.7 मैन्युफैक्चरिंग स्पेस से, consumer package and good and logistics से बात करें, रिटेल से बात करें तो 15% रिटेल से, कम्युनिकेशन से 12.2, energy utility resource and service से 12.1। और जो 500 फॉर्च्यून कंपनीज है दोस्तों, फॉर्च्यून 500 कंपनीज में से 188 को सर्व करते हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर स्टार मार्क में लगाना चाहूँगा, एक बहुत ही पॉजिटिव चीज़ है। तो ये है दोस्तों कंपनी के बारे में जानकारी, आप यहाँ पर डेफिनेटली आंख बंद करके SIP कर सकते हैं। तो ये है दोस्तों पांच कंपनी जिसमें आप यहाँ पर डेफिनेटली इन्वेस्ट कर सकते हैं। आई होप यहाँ पर आपको डिटेल इंसाइट मिल गई होगी पांचों कंपनीज के बारे में। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को डेफिनेटली मैं यहाँ पर एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक लाइक तो आप जरूर करेंगे और कमेंट करके भी जरूर आप अप्रिशिएट कर सकते हैं। तो वीडियो को दोस्तों यहीं समाप्त करना चाहूँगा। अगर आपके स्टिल कोई क्वेश्चन डाउट्स हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.